फ्रेंड्स, आईजीएम कोचिंग इंस्टीट्यूट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम बात करेंगे current affairs के बारे में, जो कि अपकमिंग एग्जाम है, जैसे SSC, बैंक, RRB, etc. तो हर एग्जाम के लिए current affairs बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इससे भी एक दो क्वेश्चन बन सकते हैं। हम जानेंगे डिजिटल पेमेंट के बारे में, जो कैशलेस अर्थव्यवस्था का नया रूप है। डिजिटल पेमेंट अर्थव्यवस्था के एक नए रूप का विस्तार है। केंद्र सरकार विमुद्रीकरण के बाद डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने का कार्य तेजी से कर रही है। छोटे व्यापारी तथा ग्राहकों के लिए प्रोत्साहित करने के लिए कई लाभों की घोषणा की गई है, जैसे कैश बैंक तथा करों में छूट के रूप में वित्तीय लाभों के माध्यम से डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने पर विचार किया जा रहा है। संभवतः यह व्यवस्था भ्रष्टाचार तथा काले धन के समांतर अर्थव्यवस्था को नियंत्रित कर सके। विमुद्रीकरण के बाद इसकी जरूरतों ने इसके अधिक प्रभावी तथा अनिवार्य बना दिया है। जानेंगे कैश बनाम कैशलेस ट्रांजैक्शन के बारे में। कैश ट्रांजैक्शन किसी भी खरीदारी अथवा बिक्री का सबसे पुराना तरीका कैश है, कैश ट्रांजैक्शन है। देश की अर्थव्यवस्था में 18 लाख करोड़ की करेंसी डिमोनेटाइजेशन प्रक्रिया शुरू होने से पहले थी। वही लगभग चौरासी लाख करोड़ से अधिक करेंसी ब्लैक इकोनॉमी में मौजूद होने का सरकारी अनुमान है, एक आंकड़ा है। कैश का ट्रांजैक्शन आसानी से करने के लिए बड़े से बड़े मूल्य वर्ग जैसे 500, 1000, 2000 की करेंसी ज़्यादातर मददगार साबित होती है। कैश के जरिए ट्रांजैक्शन करने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि उक्त ट्रांजैक्शन का बैंक अथवा सरकार से छिपाकर किया जा सकता है और कानून के मुताबिक किसी ट्रांजैक्शन पर देय टैक्स से भी बचा जा सकता है। कैश ट्रांजैक्शन बेहद आसान तरीका है। यहाँ किसी भी खरीदारी के पहले सिर्फ करेंसी की जरूरत पड़ती है। दोस्तों, कैश ट्रांजैक्शन को आसान इसलिए कहा माना जाता है कि यहाँ महज करेंसी के आदान प्रदान पर ट्रांजैक्शन पूरा मान लिया जाता है। इस माध्यम से खरीदार के पास सिर्फ करेंसी और बेचने के पास सिर्फ उत्पाद की आवश्यक आवश्यक होता है। मतलब यह है कि खरीदार के पास सिर्फ करेंसी और बेचने वाले के पास सिर्फ प्रोडक्ट या उत्पाद होना इंपॉर्टेंट है या आवश्यक है। अब जानेंगे कैशलेस ट्रांजैक्शन के बारे में, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बन सकता है। कैशलेस ट्रांजैक्शन डिजिटलाइजेशन के दौर में तेजी से लोकप्रिय होता जा रहा है माध्यम है। इस माध्यम से खरीदारी अथवा बिक्री करने के लिए दोनों खरीदार और बेचने वाले को बैंक का सहारा लेने की जरूरत पड़ती है। इस माध्यम में आपके बैंक के साथ साथ भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई और सरकार के टैक्स विभाग की भी अहम भूमिका रहती है।
कैशलेस ट्रांजैक्शन के लिए प्लास्टिक मनी अथवा क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड का सहारा लिया जाता है। यह कार्ड किसी बैंक में अकाउंट खोलने पर दिया जाता है दोस्तों। इसके अलावा बैंक का चेक और ड्राफ्ट कैशलेस ट्रांजैक्शन की श्रेणी में आता है, जैसे digital wallet, mobile banking, national electronic funds transfer जो एनईएफटी इसका शॉर्ट फॉर्म होता है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफर, और रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट जो आरटीजीएस इसको शॉर्ट में कहते हैं, इसका भी कैशलेस ट्रांजैक्शन के में तेजी से पॉपुलर होने के तरीके हैं। दोस्तों कैशलेस ट्रांजैक्शन में कैश जैसी सुविधा देखने को नहीं मिलती है। इसका नाम ही है कैशलेस, माने बिगर कैश की कैशलेस माध्यम है। लेकिन सुरक्षा के लिहाज से यह कैश लेन देन में काफ़ी बेहतर है। यह इसलिए बेहतर है दोस्तों कि इसमें किसी भी व्यक्ति के पास कैश नहीं रहता है, लेकिन वो सिर्फ ट्रांजैक्शन कर सकता है इंटरनेट के माध्यम से। इस माध्यम में बैंक और सरकार के कर विभाग की नज़र में प्रत्येक बड़े ट्रांजैक्शन रखते हैं। वही छोटे से छोटी ट्रांजैक्शन का भी पूरा ब्यौरा मौजूद रहता है। डिजिटल वित्तीय समावेश। डिजिटल वित्तीय समावेश का संदर्भ समाज की मुख्य धारा से बाहर एवं अधिकार विहीन लोगों तक डिजिटल पहुंच तथा औपचारिक वित्तीय सेवाओं के उपयोग का अवसर प्रदान करना है। मुख्य उद्देश्य की प्राप्ति के लिए शुरू की गई सेवाओं को डिजिटल फाइनेंशियल सर्विस डीएफएस के रूप से जाना जाता है। इन्हें ग्राहकों की आवश्यकता के अनुसार डिजाइन किया गया है और उस उचित कीमत पर उपलब्ध कराया जाता है जो ग्राहकों और प्राप्त प्रदानकर्ताओं दोनों के लिए वहनीय हो। ऐसी किसी भी डिजिटल फाइनेंशियल सर्विस के तीन मुख्य भाग होते हैं। आदान प्रदान का एक डिजिटल प्लेटफॉर्म, खुदरा एजेंट्स तथा प्लेटफॉर्म के माध्यम से आमतौर पर मोबाइल फोन जैसे उपकरण का ग्राहकों व एजेंट्स द्वारा उपयोग। यह एक ऐसा माध्यम है दोस्तों जिससे डिजिटल चैनल्स अनबैंड आबादी तक फाइनेंशियल सेवाएं तेजी से पहुंचा रहे हैं। बैंक, लघु फाइनेंस संस्थाएं, मोबाइल ऑपरेटर्स एवं लघु नेट एवं लघु एजेंट्स नेटवर्क के साथ अन्य सेवा प्रदाता मोबाइल फोन्स, विक्रय बिंदु जो कि पॉइंट ऑफ सेल होता है, पीओएस का फुल फॉर्म, उपकरण की उपलब्धता का फायदा उठाते हुए व्यापक पैमाने पर सुविधाजनक तरीके से एवं पारस्परिक बैंकिंग की तुलना में बहुत कीमत पर बुनियादी वित्तीय सेवाएं, पारस्परिक वित्तीय सेवाएं प्रदान कर रहे हैं। दोस्तों जान लेते हैं वो कौन कौन सी सर्विस हैं डिजिटल फाइनेंशियल की। अब सबसे पहले है कार्ड्स, फिर है यूएसएसडी, फिर है एईपीएस, फिर है यूपीआई, नेक्स्ट है वॉलेट।
दोस्तों जान लेते हैं यूपीआई के बारे में। यूपीआई तत्काल धन सेवा हस्तांतरण प्रणाली, ये हमारी केंद्र सरकार द्वारा अभी नई योजना शुरू की गई है। एकीकृत भुगतान इंटरफेस या इसका यूपीआई का फुल फॉर्म होता है यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस। ये यूपीआई एक ऐसी प्रणाली है दोस्तों जो विभिन्न बैंकों के खातों की सुविधा, कोई भी जुड़ी हुई बैंक, इसमें कोई भी बैंक जुड़ी हो, विभिन्न बैंकों की विशेषताएं सहज रूप से फंड दिलाने व व्यापारियों को भुगतान की सुविधा से एक ही मोबाइल एप्लीकेशन के द्वारा सहज उपलब्ध कराता है। इस ऐप के सहारे दोस्तों ग्राहक आसानी से लेन देन कर सकते हैं। यह National Payments Corporation of India द्वारा विकसित की गई पहली कैशलेस सिस्टम है। दोस्तों National Payments Corporation of India, जो इसका शॉर्ट फॉर्म होता है एनपीसीआई, ने देश में काफी पायलट स्तर पर 21 बैंकों से मिलकर शुरुआत की है, जिसका उद्घाटन 21 अप्रैल 2016 को भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर रघुराम जी राजन द्वारा मुंबई में किया गया था। नेक्स्ट मित्रों यूएसएसडी। दोस्तों यह एक सेवा है जिसका उद्देश्य बैंकिंग सेवा को देश के हर हर आम नागरिक तक पहुंचाना है। यह सेवा प्रत्येक ग्राहक को टेलीकॉम सेवा प्रदाता, मोबाइल सेट निर्माता या क्षेत्र से प्रभावित बिना एक ही नंबर से बैंकिंग सेवाओं तक पहुंच पहुंच प्रदान करता करती है। यह national unified USSD platform NUUP के जरिए एक शॉर्ट कोड जो स्टार नाइन नाइन हैच पर प्रदान की जाती है। इससे प्रतिदिन प्रति ग्राहक पाँच हजार रुपये भुगतान के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों यूएसएसडी सुविधा के लिए निम्न का होना आवश्यक है। ये किसी भी बैंक के किसी बैंक में खाता, जीएसएम नेटवर्क पर कोई भी मोबाइल फोन या उपभोक्ता के खाते या बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। ये तीन फैक्ट हैं जो इम्पोर्टेंट है इसके यूएसएसडी स्कीम के लिए। नेक्स्ट दोस्तों नेक्स्ट है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, जो इसका शॉर्ट होता है AEPS। यह एक भुगतान भुगतान सेवा है जो बैंक ग्राहक को अपने आधार कार्ड संबंधी पहचान से संबंधित आधार सक्रिय बैंक खाते तक पहुंचाने एवं सामान्य बैंकिंग लेन देन की सुविधा प्रदान करता है। दोस्तों यह बैंकिंग कॉर्पोरेट बीसी की सहायता से पॉइंट ऑफ सेल जो माइक्रो एटीएम होते हैं पर फोन बैंक से बैंक लेन देन की अनुमति देता है। दोस्तों इसके उपयोगकर्ता को बैंक में या किसी बीसी की सहायता से अपने अकाउंट के लिए आधार नंबर देना होता है। उपयोगकर्ता बगैर पिन या पासवर्ड के किसी भी AEPS बिंदु पर मनमानी संख्या में लेन देन कर सकता है। EPS में आप निम्नलिखित निम्नलिखित प्रकार के लेन देन कर सकते हैं, जैसे बैंक बैलेंस पूछताछ, नगद निकासी, जमा नगद जमा करना, आधार से आधार फंड का हस्तांतरण या ट्रांसफर, ई EEPS से उचित मूल्य की दुकानों पर खरीदारी।
दोस्तों नेक्स्ट है अपना यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, ये यूपीआई है, इसका फुल फॉर्म यूपीआई का फुल फॉर्म है यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस। यह उपयोग उपयोगकर्ता के स्मार्टफोन से तुरंत इलेक्ट्रॉनिक भुगतान की प्रणाली है दोस्तों। यह यह inter immediate payment system IMPS का उन्नत संस्करण है, जो बैंक खातों के बीच धनराशि ट्रांसफर करने के लिए उपयोग में लाई जाती है। दोस्तों आईएमपीएस की तरह यूपीआई 24 घंटे फंड हस्तांतरण करने की सेवा में सुविधाजनक बता बनाई बनाई बनाती है। यह उसी तरह उपयोगकर्ता की पहचान को प्रमाणित करती है, जिस तरह अलग कार्ड का उपयोग करने के बजाय फोन के जरिए क्रेडिट कार्ड का उपयोग करने में होता है। दोस्तों यूपीआई की कुछ विशेषताएं जान लेते हैं। इसके द्वारा मोबाइल डिवाइस के माध्यम से 24 घंटे में 24 घंटे और तीन सौ पैंसठ दिन रुपए का तत्काल हस्तांतरण किया जा सकता है। इस यूपीआई की यह विशेषता है, यूपीआई ऐप्स की यह विशेषता है। एक मोबाइल ऐप्स के सहारे विभिन्न बैंक खातों तक पहुंच पहुंचा जा सकता है दोस्तों। इससे दोस्तों दान संकरण संग्रहण संवितरण को मापा जा सकता है। ऐप्स के सहारे प्रत्यक्ष रूप से शिकायत की जा सकती है। दोस्तों सिंगल ऐप्स के द्वारा व्यापारी एक ही समय में भुगतान कर सकेंगे। दोस्तों यह ऐप कैश भुगतान में परेशान एटीएम जाकर सही राशि निकालने आदि का उत्तम हल है। अब जानेंगे दोस्तों हम लोग ई वॉलेट। ई वॉलेट क्या है? ई वॉलेट इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट को दर्शाता है। यह एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक कार्ड होता है जिसका उपयोग कंप्यूटर या स्मार्टफोन के जरिए ऑनलाइन लेन देन के लिए किया जाता है। ई वॉलेट की उपयोगिता क्रेडिट या डेबिट कार्ड की तरह ही है। भुगतान करने के लिए ई वॉलेट को व्यक्ति के बैंक खाते के साथ लिंक करने की आवश्यकता होती है। दोस्तों ई वॉलेट का मुख्य उद्देश्य है कागज रहित धनराशि हस्तांतरण को अधिक आसान बनाना। दोस्तों ई वॉलेट के मुख्य रूप से दो भाग होते हैं, एक सॉफ्टवेयर एवं जानकारी। सॉफ्टवेयर भाग व्यक्तिगत जानकारी स्टोर करता है तथा डाटा व सुरक्षा इनक्रिएशन देता है, जबकि जानकारी का भाग उपयोगकर्ता द्वारा प्रदत्त विवरणों का डाटाबेस होता है, जिसमें उसका नाम, डाक पता, भुगतान विधि, भुगतान की जाने वाली राशि, क्रेडिट या डेबिट कार्ड का विवरण आदि होते हैं। नेक्स्ट जान लेते हैं दोस्तों हम लोग डिजिटल लेन देन, जो कि केंद्र सरकार द्वारा योजना चलाई गई उसके बारे में। एक चलाई गई दोस्तों, एक है हमारी लकी ग्राहक योजना और एक है डिजी धन व्यापार योजना। सबसे पहले जानते हैं दोस्तों हम इनको। सरकार ने देश में आम लोगों के लिए डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से क्रिसमस के दिन, जो 25 दिसंबर को होता है क्रिसमस, 25 दिसंबर 2016 को उपभोक्ताओं के लिए लकी ग्राहक योजना और व्यापारियों के लिए डिजी धन व्यापारी योजना शुरू करने की घोषणा की है। इसके तहत डिजिटल भुगतान पर नगद पुरस्कार दिए जाएंगे। यह योजना 14 अप्रैल 2017 तक चलेगी और हमारे जो ऐप से केंद्र सरकार द्वारा ऐप से जारी किए गए जैसे यूपी यूपीआई, यूएसएसडी, आधार के जरिए भुगतान प्रणाली को रुपए कार्ड से किया गया सभी तरह के भुगतान लकी ग्राहक योजना में शामिल किए जाएंगे। दोस्तों, नीति आयोग ने यह स्पष्ट किया है कि निजी ग्राहक निजी क्रेडिट कार्डों और निजी कंपनियों के ई वॉलेट के जरिए किए गए लेन देन पर यह योजना लागू नहीं होगी। दोस्तों, ये योजना कब तक चलेगी ये बताया है, सौ दिन तक यह ड्रा लकी चलेगा। दोस्तों, नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो कि हमारे सीईओ हैं, इसके chief executive officer Amitabh Kant ने यहाँ पे अमिताभ कांत ने घोषणा की कि यहाँ डिजिटल भुगतान करने वाले उपभोक्ताओं के लिए 25 दिसंबर से हर रोज ड्रा निकाला जाएगा और 15,000 विजेताओं को 1,000 रुपये की राशि पुरस्कार में दी जाएगी। ड्रा का यह सिलसिला लगातार 100 दिन तक चलेगा। दोस्तों, हर सप्ताह एक ड्रा निकाला जाएगा इसी योजना के तहत, लकी ग्राहक योजना के तहत। दोस्तों, अब जान लेते हैं डिजिटल मेला, डिजिधन मेला। डिजिधन मेला दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा 17 और 18 दिसंबर 2016 को मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम दिल्ली में एक जागरूकता शिविर डिजिधन मेला आयोजित किया गया। दोस्तों, कार्यक्रम का उद्देश्य नागरिकों तथा व्यापारियों के बीच विभिन्न डिजिटल भुगतान प्रणालियों की उपलब्धता के बारे में जागरूक जागरूकता पैदा करना था। दोस्तों, साथ ही इसका लक्ष्य प्रयोगकर्ताओं को डाउनलोडिंग, इंस्टॉलिंग तथा डिजिटल लेन देन करने हेतु विभिन्न डिजिटल भुगतान प्रणालियों का उपयोग करने से परिचित कराना करवाना था। इस पहल के परिणाम स्वरूप दोस्तों नागरिक एवं व्यापारी डिजिधन व्यापार डिजिधन बाजार के माध्यम से रियल टाइम डिजिटल लेन देन करने में सक्षम हो गए। इसी कार्यक्रम में बैंकों, दूरसंचार कंपनियों, मोबाइल बटुआ ऑपरेटरों और परिवहन नेटवर्क कंपनियों, आधार सक्षम भुगतान प्रणाली विक्रेताओं, डाक विभाग, व्यापारियों, मार्केटिंग संघों के माध्यम से आदि सहकारी समितियों जैसे कि केंद्र सरकार तथा संगठित फुटकर फल और सब्जी विक्रय श्रृंखला जैसे कि सफल दूध कृषि उपज विपणन समितियों आदि को आदि की भागीदारी रही। दोस्तों, इस मेले में आने वाले प्रतिभागी नागरिकों नागरिकों को डिजिटल भुगतान के लिए उपलब्ध विभिन्न विकल्पों के बारे में समझाया गया। दोस्तों, डिजिटल भुगतान के लिए एक विभिन्न मोबाइल ऐप डाउनलोड और इंस्टॉल करने के लिए भी नागरिकों की सहायता दी गई। दोस्तों, उन्हें डिजिटल लेन देन की प्रक्रिया में भी मदद दी गई। दो दिन के इस मेले के दौरान नागरिकों के बैंक खाते खोलने में, आधार कार्ड में नामांकन के लिए और ई एईपीएस खातों में उनके मौजूदा खातों को सक्षम करने के लिए मदद दी गई। दोस्तों, लखनऊ बना मेट्रो मेट्रो सेवा से जुड़ने वाला देश का आठवां शहर। लखनऊ में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने एक दिसंबर 2016 को लखनऊ मेट्रो रेलवे सेवा के ट्रायल रन की शुरुआत की है। दोस्तों, मेट्रो ट्रेन के ट्रायल के साथ ही लखनऊ मेट्रो सेवा से जुड़ने वाला देश का आठवां शहर बन गया है। दोस्तों, अभी तक भारत के कोलकाता, पश्चिम बंगाल, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली, केंद्रीय सॉरी बेंगलुरु, कर्नाटक, गुरुग्राम, हरियाणा, मुंबई, महाराष्ट्र, जयपुर, राजस्थान और चेन्नई, तमिलनाडु आदि शहरों में मेट्रो सेवा उपलब्ध है। लखनऊ मेट्रो में आठ elevated station transport Nagar, Krishna Nagar, Singar Nagar, Alambagh Alambagh bus station, Mawaiya, Durgapuri और चारबाग ये स्टेशन शामिल होंगे। आठ मेट्रो रेलवे स्टेशन शामिल होंगे। दोस्तों, फरवरी के अंत तक या मार्च 2017 में लखनऊ की जनता मेट्रो सेवा का उपयोग कर सकेगी। दोस्तों, भारत में पहली बार मेट्रो सेवा वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में कोलकाता, पश्चिम बंगाल में आरंभ हुई थी, जो अट्ठाईस दशमलव एक किलोमीटर की एक किलोमीटर की कोलकाता मेट्रो से में कुल 24 स्टेशन है। देश की राजधानी देश की राजधानी दिल्ली में यह सेवा वर्ष 2002 में आरंभ की गई। वर्तमान में दिल्ली मेट्रो के 210 किलोमीटर से अधिक लंबे विस्तार पर 160 से अधिक स्टेशन है। दोस्तों दोस्तों उत्तर प्रदेश में एशिया के पहले साइकिल हाईवे का उद्घाटन। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने 29 अगस्त 29 नवंबर 2016 को इटावा से आगरा के बीच नवनिर्मित साइकिल हाईवे का उद्घाटन किया। 207 किलोमीटर लंबा यह साइकिल हाईवे एशिया में निर्मित इस प्रकार की पहली सड़क है। साइकिल हाईवे का निर्माण उत्तर प्रदेश लोक निर्माण विभाग द्वारा किया गया। यह मुख्य राष्ट्रीय राजमार्ग के समांतर बनाई गई है। इसकी चौड़ाई सात किलोमीटर है, जो डिवाइडर द्वारा मुख्य राष्ट्रीय राजमार्ग से पृथक किया गया है। इसका उद्देश्य साइकिल सवारों की सुरक्षा का प्रबंध करना है। दोस्तों, साइकिल हाईवे की शुरुआत इटावा के निकट लाइन सफारी से आरंभ होती है, जो दो जिलों के बानवे बानवे, दो जिलों के बानवे जिलों से होकर यह सड़क गुजरती है। इसके द्वारा दो नदियां चंबल तथा यमुना को पार किया जाता है। दोस्तों, इस मार्ग में नौगांव का किला, राजा भोज की हवेली तथा बटेश्वरनाथ मंदिर जैसे पर्यटन स्थल भी आते हैं। दोस्तों, ये उत्तर प्रदेश में लॉन्च हुई अति महत्वपूर्ण योजना है जो यूपी हंड्रेड है। जान लेते हैं क्या है यूपी हंड्रेड। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव द्वारा 19 नवंबर 2016 को अपनी सरकार की अति महत्वपूर्ण योजना यूपी हंड्रेड का लोकार्पण किया है। इसे पुलिस सेवा के तहत नागरिक प्रदेश के किसी भी हिस्से से फोन, ईमेल या एसएमएस के द्वारा पुलिस सहायता प्राप्त कर सकेंगे। अभी यह सेवा राज्य के 11 जो कि लखनऊ, कानपुर, इलाहाबाद, मेरठ, आगरा, वाराणसी, बरेली, गोरखपुर, मुरादाबाद, झांसी और रामपुर जिलों में प्रारंभ हुई है। 10 दिसंबर 2000 10 दिसंबर 2016 को पूरे प्रदेश में इसका लाभ मिलने लगेगा। इस योजना के अंतर्गत शिकायतकर्ता तो शिकायतकर्ता को केवल 20 मिनट में पुलिस सहायता प्राप्त हो जाएगी। पूरे विश्व में दोस्तों पहली बार इस प्रकार की नागरिक केंद्रित केंद्रित पुलिस आपात सहायता शुरू की गई है। यूपी 100 सेंटर में से में एक साथ 600 लोग कार यूपी 100 कॉल सेंटर में एक साथ 600 लोग कॉल कर सकते हैं। इस योजना का data recovery centre Bengaluru Karnataka में बनाया गया है दोस्तों। इसके अलावा इलाहाबाद व नोएडा में भी मिनी यूपी 100 सेंटर बनाए जा रहे हैं। दोस्तों, माजुली द्वीप को देश का पहला कार्बन मुक्त जिला घोषित करने की परियोजना आरंभ की। दोस्तों, असम सरकार ने 15 दिसंबर 2016 को एक ऐसे अभियान की शुरुआत की है जिसका उद्देश्य वर्ष 2020 तक माजुली को देश का पहला कार्बन मुक्त जिला घोषित किया जा सके। Sustainable action for employment resilient development in Majuli. दोस्तों, नाम से आरंभ इस परियोजना की शुरुआत असम के असम के पर्यावरण तथा वन विभाग द्वारा की गई है। इस योजना का लक्ष्य माजुली में जलवायु परिवर्तन में प्रभावों को कम करने के लिए ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करना है। दोस्तों, वनीकरण गतिविधियों तथा जैव विविधताओं संरक्षण को आरंभ आरंभिक स्तर पर कार्बन मुक्त एजेंडा के रूप में आगे बढ़ाना जाना है। दोस्तों, तीन वर्ष के बाद अन्य गति अन्य प्रविधियों को जोड़ा जाएगा। इसके दोस्तों मुख्य बिंदु क्या है जान लेते हैं। कार्बन मुक्त जिला बनाने के लिए माजुली में वनीकरण को अधिक प्रभावी बनाया जाना है। नेक्स्ट है ग्रीन हाउस गैसों को उत्सर्जन को नियंत्रित करने के लिए स्वच्छ प्रौद्योगिकी को बढ़ावा दिया जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, प्रोजेक्ट को असम सरकार के विभिन्न मंत्रालयों एवं विभागों को विभागों के समन्वय को चलाया जा सक चलाया जा रहा है। दोस्तों, हरियाणा में महिला पुलिस वॉलंटियर इनिशिएटिव लागू। हरियाणा सरकार ने 14 दिसंबर 2016 को महिला पुलिस स्वयंसेवी पहल महिला पुलिस वाले वॉलंटियर इनिशिएटिव की शुरुआत की है। करनाल तथा महेंद्र महेंद्रगढ़ जिलों से आरंभ इस पहल के साथ हरियाणा इस प्रकार की योजना का संचालन करने वाला पहला राज्य बन गया है। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा तथा केंद्रीय गृह मंत्रालय के साथ हरियाणा राज्य सरकार द्वारा संयुक्त रूप से संचालित इस पहल के प्रथम चरण में 1000 महिला पुलिस स्वयं सेवियों को शामिल किया गया है। दोस्तों, इन स्वयं सेवियों को राज्य के पुलिस अधिकारियों द्वारा प्रशिक्षित किया गया है। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री मेनका गांधी ने महिला पुलिस स्वयं महिला पुलिस एवं स्वयंसेवी पहल का उद्घाटन किया है।
इस पहला, इस पहल का उद्देश्य पुलिस अधिकारियों एवं गाँव में रहने वाले समुदायों के बीच कड़ी का कार्य करने के लिए है एवं महिलाओं को प्रशिक्षित करना है। महिला स्वयंसेवी उन मामलों पर निगाह रखेंगी जिनमें महिलाओं को परेशान किए जा रहे हों या उनके अधिकारों या हकों को वंचित किया जा रहा हो या उसके विकास को रोकने का कार्य किया जा रहा हो। दोस्तों, महिला उन्मुख इस योजना से महिला महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा दिया जा सकता है। जान लेते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है नर्मदा सेवा यात्रा का शुभारंभ। दोस्तों, नर्मदा नदी को स्वच्छ और प्रदूषित मुक्त रखने के लिए मध्य प्रदेश राज्य सरकार द्वारा 11 दिसंबर 2016 को नर्मदा सेवा यात्रा का शुभारंभ किया गया। इस योजना के माध्यम से आम जनता और समाज की भागीदारी सुनिश्चित करने की कोशिश की गई। दोस्तों, नर्मदा सेवा यात्रा का मुख्य उद्देश्य राज्य से प्रभावित होने वाली नर्मदा नदी को स्वच्छ और प्रदूषित मुक्त रखना है। दोस्तों, इसका शुभारंभ नर्मदा के उद्गम स्थल अमरकंटक में आयोजित एक समारोह में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने किया। मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश की स्वच्छ मध्य प्रदेश की स्वच्छ स्वच्छता के लिए आरंभ किए गए इस अभियान के लिए पाँच माह का समय निर्धारित किया गया है। नर्मदा नदी के संरक्षण के लिए राज्य के आम नागरिकों में जागरूकता का संचार किया जाएगा। दोस्तों, नदी के दोनों ओर वृक्षारोपण और सीवेज में सीवेज से आने वाले जल के ट्रीटमेंट के पश्चात नदी में छोड़ा जाता नदी में छोड़ा जाना है। दोस्तों, नर्मदा सेवा यात्रा की दो महत्वपूर्ण क्रियाविधि हैं। दोस्तों, राजस्थान सरकार ने आरंभ की अन्नपूर्णा रसोई स्कीम। राजस्थान की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने 16 दिसंबर 2016 को को जयपुर राजस्थान में अन्नपूर्णा रसोई स्कीम की शुरुआत की। इसी इस इस स्कीम का टैगलाइन सबके लिए भोजन सबके लिए सम्मान रखा गया है। अन्नपूर्णा रसोई स्कीम के तहत रियायती मूल्यों पर भोजन तथा अल्पाहार दिया जाएगा। दोस्तों, अल्पाहार के लिए पाँच रुपये प्रति प्लेट और भोजन के लिए आठ रुपये प्रति प्लेट शुल्क रखा गया है। दोस्तों, राजस्थान सरकार के स्थानीय स्वशासन विभाग को अन्नपूर्णा रसोई स्कीम का नोडल एजेंसी बनाया गया है। भोजन बनाने तथा उसे परोसने का कार्य प्रशिक्षित स्टाफों को सौंपा गया है। इस योजना के तहत अल्पाहार तथा भोजन का वितरण 80 मोबाइल वैन द्वारा एवं स्वयं एवं स्वयं सहायता समूह द्वारा किया जाना है। दोस्तों, इस इसके पहले चरण में यह योजना 12 जिलों में लागू की जाएगी। वो निम्न है: जयपुर, उदयपुर, जोधपुर, अजमेर, भरतपुर, बीकानेर, प्रतापगढ़, कोटा, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, बाएं तथा झालावाड़ा में आरंभ की गई है। शेष इसकी 21 जिलों में योजना दूसरे चरण में चलाई जाएगी।
दोस्तों, राजस्थान में पहली सड़क सुरक्षा नीति को मंजूरी। राजस्थान राज्य सरकार द्वारा 29 नवंबर 2016 को राज्य की पहली सड़क सुरक्षा नीति का अनुमोदन किया गया। इसके साथ ही राजस्थान अब उन राज्यों में सम्मिलित हो गया है जिनके पास अपनी अपनी सड़क सुरक्षा नीति है। सड़क राज्य सरकार ने सड़क सुरक्षा नीति की स्वीकृति के साथ ही किराया नियंत्रण अधिनियम 2001 में भी संशोधन किया है। इस अधिनियम को अब प्रदेश के सभी 190 नगरीय क्षेत्र में लागू करने का निर्णय लिया गया है। इन क्षेत्रों में उपखंड अधिकारी दो किराएदारों के पंजीयन के लिए अधिकृत किया गया है। भारत तथा मालदीव के बीच 14 दिसंबर को 14 दिसंबर से 28 दिसंबर 2016 के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास इक्विवेरिन दो हज़ार सोलह संपन्न हुआ। इस सैन्य अभ्यास का आयोजक आयोजन कांचुलामू एटोल मालदीव में किया गया। इक्वेरिन 2016 भारतीय सेना तथा मालदीव की नेशनल डिफेंस फोर्स के ने हिस्सा लिया है। दोस्तों, भारतीय सेना की की ओर से बिहार रेजिमेंट के एक प्लेटून ने संयुक्त सेना अभ्यास में भाग लिया है। इक्वेरिन 2016 इस श्रृंखला का सातवां संयुक्त अभ्यास था। वर्ष 2016 में इक्वेरिन का आयोजन तिरुवनंतपुरम, केरल में किया गया था। इस संयुक्त सेना अभ्यास का उद्देश्य दोनों देशों की सेनाओं को अभियानों के दौरान परस्पर सहयोग के लिए प्रशिक्षित करना है। दोस्तों, घुसपैठ, आतंकवाद रोधी तथा आपातकालीन स्थिति में सहयोग के लिए सैन्य संबंधों को प्रभावी बनाने के लिए इस अभ्यास का अपना एक अलग महत्व है। दोस्तों, स्वदेश निर्मित मिसाइल निर्भय का परीक्षण चांदीपुर उड़ीसा के समन्वित परीक्षण स्थल आईटीआर के डिफेंस बेस ने 20 दिसंबर 2016 को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, जो डीआरडीओ है शॉर्ट में दोस्तों इसका फुल फॉर्म, द्वारा स्वदेश निर्मित सबसोनिक मिसाइल निर्भय का परीक्षण किया गया। यह सतह से सतह पर मार्ग करने वाली मिसाइल है। इसकी तुलना अमेरिकी मिसाइल टॉमहॉक से की जाती है। दोस्तों, निर्भया निर्भय मिसाइल का विकास डीआरडीओ की अनुषंगी संस्था एडवांस सिस्टम लेबोरेटरी द्वारा किया गया। इस मिसाइल की मारक क्षमता 750 से 1000 किलोमीटर है। इसे ब्रह्मोस मिसाइल का परिशिष्ट भी माना जाता है। दोस्तों, निर्भय मिसाइल का पहला परीक्षण वर्ष 2013 में किया गया था। पहले परीक्षण में इसके नेविगेशन सिस्टम में कमी के कारण इसके विकास की गति धीमी हो गई थी। इसका दूसरा परीक्षण वर्ष 2014 तथा तीसरा वर्ष 2015 में हुआ था, जिसमें इसने इच्छित निम्न ऊंचाई को प्राप्त नहीं किया था। दोस्तों, चौथी बार इस मिसाइल का परीक्षण परिणाम के अनुकूल नहीं रहा। निर्भय मिसाइल की लंबाई 6 मीटर है। इसमें द्विचरण द्विचरणीय संरचना संरचना स्थित है। इसकी परिधि 0.52 मीटर तथा विंग की लंबाई 2.7 मीटर है। इसका वजन 1500 किलोग्राम है। दोस्तों, भारत और यूएसए के मध्य 145 एम सेवन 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 हॉवित्जर संबंधी समझौता। दोस्तों, भारत और यूएसए के मध्य तीस दिसंबर तीस नवंबर 2016 को 145 एम सेवन सात सौ सतहत्तर हल्की हॉवित्जर तोपों की खरीद संबंधी समझौता किया गया है। दोस्तों, इसकी ये सौदा लगभग पाँच हजार करोड़ की लागत के इस समझौते पर नई दिल्ली में आयोजित भारत यूएसए संयोग समूह की दो दिवसीय बैठक में दो, दो दिवसीय बैठक में की दो दिवसीय बैठक में हस्ताक्षर किए गए। भारत और यूएसए के मध्य हस्ताक्षरित 145 एम सेवन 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 हॉवित्जर समझौते के अनुसार 25 तोपों को तैयार अवस्था में लाया जाएगा। दोस्तों, शेष तोपों को महिंद्रा के साथ भागीदारी में भारत में स्थापित की जाने वाली हथियार प्रणाली के लिए असेंबली इंटीग्रेशन टेस्ट फैसिलिटी में तैयार किया जाएगा। दोस्तों, भारत सरकार की योजना के अनुसार इन तोपों को चीन के चीन के साथ लगे सीमावर्ती क्षेत्रों में तैनात किया जाएगा। 1980 के दशक में बोफोर्स तोप घोटाले के पश्चात भारत सरकार ने पहला तोप संबंधी समझौता किया है। तो छठे हार्ट एशिया सम्मेलन 2016 का आयोजन। इस्तानबुल प्रक्रिया के अंतर्गत होने वाले हार्ट एशिया सम्मेलन 2016 का आयोजन 3 से 4 दिसंबर 2016 के मध्य अमृतसर पंजाब में किया गया। यह हार्ट सम्मेलन यह हार्ट सम्मेलन मंत्री मंत्री स्तरीय का छठा सम्मेलन छठा संस्करण था। अफगानिस्तान के माध्यम से क्षेत्र में शांति स्थापना के उद्देश्य से आयोजित हार्ट एशिया सम्मेलन का उद्घाटन भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने संयुक्त रूप से किया। यह सम्मेलन पहली बार भारत में आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन में चौदह देशों के विदेश मंत्री, यूरोपीय संघ तथा अन्य देशों के बीच अन्य देशों ने हिस्सा लिया है। इसमें अफगानिस्तान सहित क्षेत्रीय शांति में उत्पन्न होने वाली समस्त चुनौतियों पर चर्चा की गई। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के विदेशी मामलों के सलाहकार सरताज अजीज ने सम्मेलन में पाकिस्तान का प्रतिनिधित्व किया। दोस्तों, वित्त मंत्री अरुण जेटली ने घोषणा पत्र जारी करते हुए आतंकवाद को एशिया और विश्व के लिए सबसे बड़ा खतरा बताया। घोषणा पत्र में अमेरिकी घोषणा पत्र में आतंकी संगठन लश्कर और जैश का नाम शामिल किया किया गया। दोस्तों, भारतीय कूटनीति के लिए यह यह सब यह अहम सफलता मानी जा रही है। सम्मेलन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य निम्न है।
दोस्तों, चौदह चौदह देशों के इस सम्मेलन में अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी के प्रतिनिधिमंडल को संबोधित करते हुए कहा कि भारत और अफगानिस्तान के बीच पारदर्शिता है, के बीच पारदर्शिता है और दोनों देशों के बीच रिश्ते विश्वास और मूल्यों पर आधारित है। दोस्तों, इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी के बीच रविवार को द्विपक्षीय वार्ता भी हुई, जिसमें व्यापार और निवेश बढ़ाने, युद्ध से जर्जर देश में भारत और भारत की पुनर्निर्माण गतिविधियां और दोनों देशों के बीच रक्षा तथा सुरक्षा साझेदारी में मजबूत करने सहित अन्य महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा की गई। दोस्तों, सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की अफगानिस्तान में शांति और स्थिरता बनाए रखने की प्रतिबद्धता को व्यक्त किया गया। दोस्तों, शिखर सम्मेलन में आतंकवाद पर अपनी अपनी स्पष्टता व्यक्त करते हुए भारतीय प्रधानमंत्री ने कहा, हमें डर और खून खराबा फैलाने वाले आतंकी नेटवर्क को परास्त करने के लिए मजबूत इच्छा शक्ति का प्रदर्शन करना होगा। दोस्तों, छठे हार्ट के सम्मेलन में इन्होंने कहा कि चुप्पी और निष्क्रियता आतंक और उनके मालिकों को बढ़ावा देगी, यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा। अब जान लेते हैं इसके कुछ तत्व जान लेते हैं दोस्तों। हार्ट एशिया सम्मेलन के चार बाहर परियोजना मध्य एशियाई देशों को जोड़ेगी। दोस्तों, हार्ट एशिया सम्मेलन में भाग ले रहे देशों में भारत, ईरान और अफगानिस्तान के बीच चाबहार परिवहन समझौते को एक महत्वपूर्ण कदम बताया जा रहा है। दोस्तों, सभी देशों ने कहा है कि यह मार्ग मध्य एशियाई देशों को वैश्विक बाजार तक पहुंचने की विश्व स्तरीय सुविधा उपलब्ध कराएगा। दोस्तों, नशीले पदार्थ की तस्करी पर चिंता जताई। अफगानिस्तान में अफीम के उत्पादन और नशीले पदार्थों की तस्करी में बढ़ोतरी को लेकर चिंता व्यक्त की गई। दोस्तों, द्विपक्षीय सहयोग पर व्यय होंगे एक अरब। भारत और अफगानिस्तान के बीच द्विपक्षीय सहयोग पर एक अरब एक अरब की राशि खर्च करने की सहमति बनी है। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी के बीच हुई द्विपक्षीय वार्ता से द्विपक्षीय वार्ता में सीमा पार से होने वाले आतंकवाद सहित विभिन्न महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा की गई। दोस्तों, एक अरब की राशि का उपयोग खासतौर से क्षमता संवर्धन, कौशल विकास, अवसंरचना विकास और संभावित विमान सेवा सहित परिवहन संपर्क विकसित करने के क्षेत्र में होगा। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने कहा है कि बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अफगानिस्तान में अशांति और स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए भारत का समर्थन जारी रखने का आश्वासन दिया।
भारत तजाकिस्तान चार समझौते पर हस्ताक्षर। भारत और तजाकिस्तान के मध्य 17 दिसंबर 2016 को नई दिल्ली में द्विपक्षीय संबंधों को प्रोत्साहित करने के लिए चार समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। दोनों देशों के बीच समझौते पर हस्ताक्षर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और तथा तजाकिस्तान के राष्ट्रपति इमामअली रहमान की उपस्थिति में किए गए। दोस्तों, भारत और तजाकिस्तान के ने आतंकवाद द्वारा पेश खतरे, व्यापार एवं निवेश तथा अहम रणनीतिक मुद्दों को द्विपक्षीय वार्ता में शामिल किया गया। दोस्तों, भारत तथा तजाकिस्तान के बीच निम्न समझौते हुए जान लेते हैं। प्रसार भारतीय प्रसार भारती भारत तथा टेलीविजन एवं रेडियो कमेटी जो तजाकिस्तान के मध्य ब्रॉडकास्टिंग तथा ऑडियो विजुअल प्रोग्राम के क्षेत्र में सहयोग एवं समझौता हुआ है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत तथा तजाकिस्तान के बीच दोहरे करारोपण दोहरे करारोपण को समाप्त करने तथा आयकर के वित्तीय छूट पर आधारित प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किया गया। नेक्स्ट है, भारत की वित्तीय जांच इकाई तथा तजाकिस्तान के वित्तीय निरीक्षण विभाग के मध्य वित्तीय सूचनाओं के आदान प्रदान, खासकर आतंकवादियों को वित्तीय सुविधा प्रदान करने संबंधी सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए गए। नेक्स्ट है एवं लास्ट है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का वातावरण बनाने एवं द्विपक्षीय निवेश को बढ़ावा देने के लिए भारत तथा तजाकिस्तान के बीच समझौते पर हस्ताक्षर किया गया। दोस्तों, इसके संबंध में कुछ जान लेते हैं। भारत तजाकिस्तान के वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ से पृथक हुए होने के बाद पृथक होने के बाद से ही भारत तथा तजाकिस्तान के बीच राजनयिक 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 संबंध स्थापित किया गया। वर्ष 2012 में तजाकिस्तान के राष्ट्रपति इमामोली रहमान पहली बार भारत की यात्रा पर आए। तजाकिस्तान शंघाई सहयोग संगठन ईएसओ का सदस्य भी है। नेक्स्ट जान लेते हैं दोस्तों, भारत इंडोनेशिया के बीच समझौते। भारत के खिलाफ आतंकवाद के खिलाफ एक मत भारत आतंकवाद के खिलाफ एक मत भारत और इंडोनेशिया के मध्य रक्षा संबंध रक्षा सहित अन्य महत्वपूर्ण समझौते पर हस्ताक्षर। दोस्तों, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो की दो दिवसीय भारतीय यात्रा के दौरान दोनों देशों के मध्य 12 दिसंबर 2016 को रक्षा तकनीकी और समुद्री क्षेत्र के सहयोग एवं महत्वपूर्ण समझौते किए गए, जिनमें आतंकवाद के विरुद्ध एकमत होने की सहमति महत्वपूर्ण है। भारत की एक्ट ईस्ट नीति के महत्वपूर्ण साझेदारों में से एक इंडोनेशिया और भारत के आर्थिक व राजनीतिक हित साझा किया है। दोस्तों, इस अवसर पर दोनों देशों ने रक्षा एवं सुरक्षा सहयोग की प्राथमिकता दे, देने के लिए साथ ही समुद्री मार्गों की सुरक्षा सहित आपदा प्रबंधन और पर्यावरण संरक्षण के मुद्दे पर व्यापक सहयोग की सहमति व्यक्त की है।
दोस्तों, भारत और इंडोनेशिया के बीच महत्वपूर्ण समझौते। खेल एवं युवा सहयोग, भारतीय युवा मामले एवं इंडोनेशिया खेल मंत्रालय के मध्य यह समझौता किया गया। मानकी मानकीकरण सहयोग एवं समझौता ज्ञापन। भारत गणराज्य के मध्य भारत गणराज्य के भारतीय मानक ब्यूरो तथा इंडोनेशिया गणराज्य के, के राष्ट्रीय मानकीकरण एजेंसी के मध्य समझौता हस्ताक्षर पर हुए किए गए। स्वैच्छिक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग पर संयुक्ति संयुक्त विज्ञप्ति। दोनों देशों द्वारा दोनों देशों द्वारा समुद्री सहयोग पर संयुक्त व्यक्त जारी किया गया, जिसमें जिसके तहत समुद्री तथा समुद्री सुरक्षा सहित मछली पालन एवं सतत विकास जैसे मुद्दे शामिल हैं। दोनों देशों के मध्य पेट्रोलियम गैस, सूचना प्रौद्योगिकी और दवा उद्योग के क्षेत्र में भी व्यापार और निवेश पर समझौते हुए हैं। ये ये चारों समझौते भारत और इंडोनेशिया के बीच हुए हैं दोस्तों। अब जान लेते हैं भारत अरब लीग के बीच समझौते एवं सम्मेलन। भारत पांचवा अरब भारत अरब साझेदारी सम्मेलन संपन्न। पांचवें भारत अरब साझेदारी सम्मेलन का आयोजन चौदह दिसंबर को चौदह दिसंबर से पंद्रह दिसंबर के मध्य मस्कट जो ओमान में आयोजित किया गया। इस साझेदारी सम्मेलन का theme partnership towards innovation and cooperation in IT रखा गया। इस सम्मेलन का आयोजन ओमान के विदेश मंत्रालय, अरब लीग सचिवालय तथा भारत के विदेश मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से किया गया।